मैं राकेश शर्मा और आप देख रहे हैं इंदूरिया टाइम्स कोरोना संक्रमन और उसकी भयावे इस्तदी पहले जनता कर व्यूब लोगडाउन फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड और अब फोर्थ समाप्थ होने को है हो सकता है कि ये लोगडाउन की अवधी बढ़ाई जाए या कि लोगडाउन को केंदर सरकार के द्वारा प्रदेश सरकार को इस बात की छूप दी जाए जैसे कि अभी हाल में भी दी हुई है कि वो अपने इस तरके ऊपर होट स्पोट एरिया को चिनित करते हुए अपनी व्यवस्था के इसाब से इस लोगडाउन को एक तरह से मोडिफाइड लोगडाउन का रूप देते हुए जारी करे आखिर क्या कुछ रहा कोड़ पूटली परिछेत्र में लोगडाउन 4 के अंतरगत की क्या के कोरोना संक्रमित मरीजों की क्या इस्ति रही कोरोना पॉजिटिव कितने रहे क्या आखिर यहां पर संसादन रहे और कौन से ऐसे संसादन अभी बहुत जल्दी निकट मविश में यहां पर एप्लाई किये जाने वाले हैं इन सारी बातों को लेकर आज हमारे बीच में है राजकिये जिला इस्तरिये बीडियम हॉस्पिटिल के पीमो डॉक्टर केल मीना साथ और दूसरे हमारे साथ मुझूद है यहां पर कोट पूटली ब्लॉक सी है मैं जो डॉक्टर रामनिवास यादव मैं डॉक्टर रामनिवास यादव जी आप से ये जानना चाहूंगा कि आखिर कोरोना कोविड 19 और कोरोना पॉजिटिव में क्या फर्क है और साथ ही आप ये भी बताएं कि अभी ब्लॉक में क्या इस्तियां है कोरोना पॉजिटिव को लेकर ताकि समय रहतर आने वाली कत्ति तारिक के बाद जो भी लॉक्डाउन की परिस्तियां बदलती है क्या हम उन सारी चीज़ों को फेस करने की इस्ति में है डाप्टर राम निवास याद्ट जो कोविड 19 है इस कोविड को आप किस तरह से डिफाइन करना चाहेगा कोविड का मतलब है कोरोना वाइरस डिजीज जी सी ओ ओ वी आई वाइरस डिजीज तो कोरोना वाइरस डिजीज तो कोरोना पोजिटिव कोविड 19 बहुत है से राज यह जो पंचाय समीती में मिटिंग रखी गई है किस परपस रखी इसका मेरी परपस तो रही है जब पानी की समस्या जड़ी की समस्या कर दो करना के रिगार्डिंग क्या रहा है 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 कर दो हमारे व्लोग और पूपली ने आठ पेस पोजिटिव इतले हैं एक सो गेरा किसे इसके आपने जो बहुत के प्रवासी आ रहे हैं कि रहें वेंडल संप्रिंग की है जो आठ को जी निटले हैं वह वालों की सेंप्लिंग करवा दिये हैं जो सब में एक प्रोड्लम मीडिया को यह आ रही है जैसे हॉस्पिटल है वह तो एक रैफरल यूनिट है अपनमाने नेश्टल हाईवे आट पर है और कोट पूरली और इससे लगते वे 16 किलोमेटर पे से रिक्वाइड है कि जहां से यह सारी चीजों की हमें जानकारी मिलें विशेस कर पूर्पूर्ली तहसील की तो अपडेट हो जाए बड़ी ब्रामक इस्तथियां होती है कि पावटा से मीडिया अलग ब्रेकिंग करवा रहा है कोट पूरली मीडिया अलग कर रहा है और और कि दियर निकल सक्ते हैं उनकी अलग से लिटेयल लेकर आप तो उस पैसिजमें पैसिट वाली लेशिए उसमें जोड़ना कर रहा है कि जोट प्रूपूपूपूपूपूपूपूप्ली पंचार समीत अध्य है उसके रिक्राइब कार्चार समीतिया है उसके अधिप तो आपको उनसे लेना पड़ेगा एक इस तर पे पहले को लेकर के काफी सारे बुलेटिन यानी 4-5 बुलेटिन पहले प्रसारित होते थे और कल की अपडेट यह है कि वल दो ही टाइम फिक्स किये गए है साड़े दस बजे और शाम को साड़े आठ बजे लेकिन उसमें अपडेट पूरी आ जाती है तो क्या इस तरह का कोड़ पुटली में संभव है कि मीडिया के वह लेकी जगें आपको टच करें और जानकारी पूरी मिल जाए कि जानकारी में कोर फिक्स टाइम ऑप जो पर सकते कि अपका प्रत्वस्य स्वग में नहीं हो सकता कि एक प्रफव्य डाइज कर देंडाय कि कूरी जानकारी संक्रावे और को इसलिए कि आप जब जी पांच बजी के आसपास रोज ले ले ला करें उसमें तरी को लोगडाउं फोर समाप्त हो रहा है और कोड़ पूर्ली की समीक्षा की बात करें तो आपको क्या लगता है कि होशकता है कि इस्तिकी को संपर्स नहीं कर सकते हैं बदलते इस दोर में कोरोना लोगडाउन की स्तियों का बदलते वे देख कर आखे कोड़ पूर्टली बीडियम होस्पिटेल जो की अपने आप में नेशनल हाइवे आट परिस्तित है और इसमें आने वाले हर एक व्यक्ति की स्क्रिनिंग किये जाने से लेकर और उसके सैंपल लेकर के उसे जैपूर भेजा जाना तक सुनिश्चित किया जाता है यानि एक ऐसा होस्पिटल है जैपुर जिले का जहां हर एक व्यक्ति आने के लिए स्वतंत्र हैं किन संसादनों की और ज़्यादा आवशक्ताएं हैं और इस्थानिय विधायक और राज्यमंत्री या ऐसे कौन से भामाशा हैं जो की बीडियम होस्पिटल को कुछ सयोग प्र कारियों की एक रिव्यू बैठकली है उसके अंतरगा कोरोना से जुड़ी हुई अपडेट फॉर्मिशन को भी उन्होंने जाना है अपडेट इश्थितियों का उन्होंने जानकारी आप लोगों से हासिल की है तो वहीं उन्होंने मौसमी बिमारियों सहीत ऐसे बहुत सारे विश्यों पे चर्चा की है ताकि आने वाले समय में वो संसाद में खटे कर सके और आम जन की जिन्दगी को बैतर बना सके बैराला वीडियम को लेकर के कौनसी ऐसी जानकारी आप पब्लिक से शेयर करना चाहेंगे जिससे कि उन्हें बिना पैनिक हुए आने वाले समय में क को लेकर और हैल्थ डिपार्टमेंट को लेकर और सबसे बड़ी बात है कि गर्मी के तेवर बताते हैं कि मौसमी बीमारीयों का भी अपना एक तेवर समझने आता है क्या कुछ अपडेट रहा है अगे आने वाले टाइम और कैसे बढ़ेगे हैं उनको किस तरह से अपना तय पर अपने क्या क्या कर सकते हैं इससे बड़ मंत्री जीन हमको आज यह बताया है कल दुबार अग्री मिटिंग करेंगे को ना की जान से अपने जहां तक बीजिन वीजिन वीजिन की जाए उसके लिए मशीन करीदने का आश्वाशन दिया है कि मैं MLA कोटे से करी ज़ुआत कि वीजिन होस्पिटल के ऊपर ओपीडी का और मरीजों का बाहर कम करने के लिए फिल्ट के अंदर हमारे यहां दो सी बढ़ी है तो उसके अंदर किस तरह से आपने महां पर विल्डिंग और विवस्ता ही करें इस बारे में बीसें को साब से डिसकस किया है कि जिसमें मिनिम कि फाय्दा होगा उसके बारे में उनने डिसक्स किया है कि इस तरह से क्या क्या है जिसके बिच्तार की अलें तो पर विसके इस ताफ कि कमी ने इस तो बाता दाता है जैसे मसा पर भाषिंग दोक्स आप आप तो इस तरह की स्थिति है तो हमने तो यह की सुझाओ दिया है कि वहीं इस चीजें सारी डिसकस किये कोगोना के बारे में बताई जाए मैंने कि एक लेव अप्रबास में सब्सक्राइब अगर मिलता है पसी मिलती है तो अगी कितने पेशेंट अपने यह से पोजिटिव आपने डिक्रेंट कि हमारे बीडिया में अभी केवल 6 पेशेंट हमने रिकोट करें जो हमारे एडिवेशन हुआ है उसमें से दो पेशेंट पाउटा के हैं वो पुनीने ट्रेस्टिंग करी तो इसके अकोटिंग के जिला इस तरी होस्पिटल डिकले किया गया था तो उसके अकोटिंग कैसा अनसादन सारे अभी वक्तिन नहीं कि अभी लोगडाउन ओने को है पांच वां लगे गा या नहीं इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता कोटपुटली चेत्र की हम बात यदी करें तो पाउटा भी इसमें शामिल हो गया है बांसूर में भी संख्या बढ़ी है और अपको इधर सरुन्ड चेत्र में भी है में चारों तरफ ही चीजे बढ़ है आप क्या मैसेज करना चाहेंगे क्या संभावना है इस लिए इनको कंट्रोल करने के लिए प्रसाशन और सब्सक्राइब करना पड़ेगा अगर यसे पेशेंट आते हैं अपने अर्या में अपने गरूं के आसपास हो भी शूचना करना हो वैसे प्रसेंट कुछी सूचना देते हैं लेकिन कि पुछी रहे जाता है तो उसकी पुर्ण सूचना देखर के स्क्रीमिंग और इसी है उसकी जांस होईजी है ताकि और कमुद्या